हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं सर्वोटेक पावर लिमिटेड शेयर की, क्योंकि इसके संबंध में कुछ बहुत बड़ी बड़ी न्यूज़ें निकल के सामने आई हैं, तो उसे हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। और साथ ही साथ ये भी देखने वाले हैं कि इस कंपनी में जो प्रमोटर हैं वो अच्छा खासा अपने होल्डिंग बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं और वो कितना बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं इसे हम इस वीडियो में डिटेल से देखेंगे। और इसके अलावा जो एफ I I's हैं उन्हें के बारे में भी इसमें देखने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने जो होल्डिंग घटाई है उसमें कितना वो कम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जो हम न्यूज़ देखने वाले हैं उसमें महाराष्ट्र से इनको एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिलता हुआ दिखाई दिया है ईवी चार्जिंग से संबंधित। इसके अलावा इसके बारे में कुछ र्यूमर्स निकल के सामने आए थे जिसके बारे में इस कंपनी ने क्लियरिफिकेशन निकाल के दे दिया है अपने शेयर होल्डरों को। तो इन सब चीज़ों पे हम पूरा डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, तो आज इसमें डेढ़ से दो परसेंट की गिरावट देखी जा रही है। और ये जो कंपनी पचासी रुपये के आसपास ट्रेड करती थी वो फिलहाल यहाँ पे बयासी रुपये के आसपास ट्रेड करते हुए दिखाई दे रही है। और ये गिरावट इसलिए आई है क्योंकि मार्केट में निगेटिव सेंटीमेंट हावी है और निफ्टी में लगभग 230 पॉइंट के गिरावट के साथ निफ्टी बंद हुई है। और इसका प्रभाव जो है, जो सर्वोटेक पावर लिमिटेड जो शेयर है उस पर भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि इससे संबंधित जो बहुत बड़ी बड़ी न्यूज़ें निकल के आई हैं, इस है आगे बढ़ना चाहिए था और सौ रुपये के आसपास ट्रेड करना चाहिए था, लेकिन फिलहाल इसमें जो निगेटिव सेंटीमेंट मार्केट का हावी है उसके कारण ये फिलहाल बयासी रुपये पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम बात कर लें इसके पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की, तो लगभग ढाई परसेंट का ये कंपनी रिटर्न निकाल कर अपने शेयर होल्डर को दिया है। एक महीने की बात करें तो सोलह परसेंट का निगेटिव रिटर्न, जबकि छः महीने की बात करें तो पाँच परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के देते हुए दिखाई दे रही है। वहीं अगर हम बात करें ईयर टिल डेट की तो छः परसेंट का निगेटिव रिटर्न, जबकि अगर हम बात करें एक साल के चार्ट पैटर्न की तो एक साल में आप देख सकते हैं ये जो कंपनी है अपने शेयर होल्डर के पैसे को लगभग तीन गुना कर चुकी है। अर्थात कहने का मतलब ये है अगर कोई भी शेयर होल्डर जो दस रुपया लगाया होगा उसका इस समय चालीस रुपये होता हुआ दिखाई दे रहा होगा। वहीं अगर हम बात करें इसके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की तो ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी दो हज़ार इक्कीस में पाँच सितंबर को एन एस ई पे दो रुपये बावन पैसे पे, तब से लेकर अभी तक ये इकतीस सौ तिरपन परसेंट का रिटर्न निकाल कर अपने शेयर होल्डर को देते हुए नजर आ रही है मात्र तीन सालों में। बात करें इसके न्यूज़ की तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अठारह मार्च को एक न्यूज़ निकल के आती हुई दिखाई दे रही है और इसमें ये बताया जा रहा है कि ये जो कंपनी है उन्हें नासिक के म्यूनसिपल कॉरपोरेशन वहाँ से 20 ईवी चार्जिंग स्टेशन बनाने का एक बहुत बड़ा आर्डर मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और इसके बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल से जानकारी दी जा रही है। और बताया जा रहा है कि जो सर्वोटेक पावर लिमिटेड कंपनी है, जो कि सिर्फ और सिर्फ एनएससी पे आपको मिलती हुई दिखाई देगी, वो फिलहाल ईवी चार्जिंग और सोलर इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा नाम बनते हुए दिखाई दे रही है। और इसे एक सब्सटैंशियल जो है कॉन्ट्रैक्ट प्राप्त हुआ है जो नासिक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है वहाँ से, और न केवल इसकी सप्लाई करने वाली है बल्कि कमीशन भी करने वाली है और कंस्ट्रक्शन भी करने करने का काम करने वाली है। 20 इलेक्ट्रिक व्हीकल जो चार्जिंग स्टेशन होंगे उन जो नासिक के म्यूनसिपल कॉरपोरेशन एरिया है वहाँ पे ये डेवलप करते हुए दिखाई देने वाली है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि 20 चार्जिंग स्टेशनों का निर्माण करना अपने आप में एक, एक छोटी सी कंपनी के लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इसका जो मार्केट कैप है अभी बहुत ही कम है, लगभग 1800 करोड़ का इसका मार्केट कैप बताया जा रहा है। और ऐसे कंपनी को 20 इलेक्ट्रिक चार्जिंग का एक बहुत बड़ा आर्डर मिलना अपने आप में ये बताता है कि इस कंपनी का भविष्य कैसा दिखाई देने वाला है। इसके अलावा ये बता रहे हैं आगे कि जो ये जो इम्प्रूव करने वाली है नासिक ईवी चार्जिंग नेटवर्क में, उसको न केवल इंस्टॉल करेगी बल्कि उसकी सप्लाई भी करेगी, कमीशन भी करेगी, कंस्ट्रक्शन भी करेगी और आने वाले समय में इसको मेंटेनेंस भी करते हुए दिखाई देने वाली है। अगर का, किसी कारणवश ये ख़राब होता है तो इसका मेंटेनेंस यही कंपनी करते हुए दिखाई देगी। अर्थात ये फुल पैकेज लेके एक तरीके से चल रही है ईवी चार्जिंग स्टेशन से संबंधित। अब हम अगर बात करें 15 मार्च के 2024 को जो न्यूज़ निकल के सामने आई है उसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बताया जा रहा है कि जो सर्वोटेक पावर सिस्टम लिमिटेड है उसके संबंध में 15 मार्च को एक मीटिंग होते हुए दिखाई दे रही है और ये जो मीटिंग हुई है उसमें कुछ चीज़ों को अप्रूवल दिया गया है जिसके बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल से जानकारी दे दी जा रही है। और बताया जा रहा है कि ये जो कंपनी है उससे संबंधित जो creation of charge up to limit 300 crore, अर्थात कहने का मतलब ये है कि जो ऑथराइजेशन ऑफ कैपिटल है उसकी लिमिट ये बढ़ा के 300 करोड़ करते हुए दिखाई देगी। इसके अलावा जो ये अप्रूव करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं जो कि borrowing up to limit 300 crore, अर्थात कहने का मतलब ये है कि ये अपनी जो बारोइंग है उसकी लिमिट बढ़ा के 300 करोड़ करते हुए दिखाई देने वाले हैं और इसका ये फिलहाल अप्रूवल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा इसके मैनेजमेंट में भी कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है और ये जो बदलाव दिख रहा है वो जो रमन भाटिया हैं उनको मैनेजिंग डायरेक्टर बनाने के लिए अप्रूवल मिल गया है। इसके अलावा जो सारिका भाटिया हैं उनको ओल्ड टाइम डायरेक्टर बनाने के लिए यहाँ अप्रूवल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा कुछ और भी निर्णय लिए गए हैं जिसके बारे में ये बता रहे हैं कि संबंधित कुछ जो वोटिंग होनी है उसके लिए पोस्टल बैलेट को डिस्पैच कर दिया गया है और 15 मार्च का इसका जो कट कट ऑफ डेट रखा गया था ई वोटिंग से संबंधित, उसको ये डिस्पैच करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा कुछ और भी अपॉइंटमेंट हुए हैं और यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जो मिस्टर दवरात्रा देवनाथ जी हैं वो प्रैक्टिस कंपनी सेक्रेटरी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो 15 तारीख को मीटिंग हुई है उसमें टोटल छः चीज़ों पे चर्चा होती हुई दिखाई दी है और इसे अप्रूवल के लिए आने वाले समय में आप इस पे ई वोटिंग भी होते हुए दिख सकती है। अब हम अगर बात करें अगले न्यूज़ की, तो ये जो न्यूज़ निकल के सामने आई है ये 12 मार्च को निकल के आती हुई दिखाई दे रही है और इसमें बताया जा रहा है कि जो Servotech Power Systems Ltd है उसके संबंध में कुछ र्यूमर्स उड़ रहे हैं, कुछ गलत इन्फॉर्मेशन प्रसारित किए जा रहे हैं सोशल मीडिया पे, मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया पे, उस पे ये क्लियरिफाई करते हुए नज़र आई है। और ये क्या र्यूमर्स उड़ रहे हैं उसके बारे में यहाँ बता रहे हैं कि ये मार्च एक अर्थात एक मार्च से लेके ग्यारह मार्च तक इस कंपनी के बारे में कुछ र्यूमर्स उड़ रहे थे, उसके बारे में पूरा क्लियरिफिकेशन देते हुए नजर आ रही है। और इसमें ये बताया जा रहा था कि जो Zenith multi trading DMCC है उसके साथ इसका एक जो है रिलेशन दिखता हुआ दिखाई दिया था, इसका एक रिलेशन जोड़ा जा रहा था र्यूमर्स में, जो कि इस कंपनी ने क्लियरिफाई किया है कि इससे संबंधित हमारा कोई भी रिलेशन नहीं है। यहाँ पर साफ इन्होंने लिखा है कि there are no connection between Zenith multi trading DMC and company, अर्थात कोई भी इनके साथ कनेक्शन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है और नहीं इनके शेयर होल्डरों के साथ। इसके अलावा ये बता रहे हैं कि ये जो कमिटमेंट ऑफ कंप्लायंस है उसके संबंध में पूरी की पूरी एक गाइडलाइन है जो कि हम फॉलो फॉलो करते हैं, इसके संबंध में कोई अदर गाइडलाइन हम फॉलो करते नहीं हैं। इसके अलावा जो शेयर होल्डर हैं उनके बारे में ये बता रहे हैं कि टोटल इंडिपेंडेंट शेयर होल्डर हैं, इसके संबंध में वो कोई भी ऐसी जानकारी निकाल के नहीं दे रहे हैं कि इसका संबंध जो जेनिथ कंपनी है उसके साथ होता हुआ दिखाई दे रहा है। और इसके अलावा जो बिजनेस ऑपरेशन और ग्रोथ प्लान है उसके बारे में भी ये क्लेरिफिकेशन निकाल के देते हुए नजर आ रहे हैं कि हमारा सिर्फ और सिर्फ जो टारगेट है वो सर्वोटेक पावर लिमिटेड को बढ़ाना है, न कि जेनिथ को। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी के बारे में जो निगेटिव न्यूज़ निकल के सामने आ रही थी उन्होंने इसको पूरा खारिज कर दिया है एक सिरे से। इसके अलावा 12 मार्च को एक और न्यूज़ निकल के आती हुई दिखाई दे रही है और उसमें ये बताया जा रहा है कि जो Servotech EV infra gears of the growth, अर्थात जो सर्वोटेक ईवी इंफ्रा है जो कि जो सर्वोटेक पावर लिमिटेड कंपनी है उसकी एक सब्सिडरी कंपनी है, वो ग्रोथ को बढ़ाने के लिए आगे आती हुई दिखाई दे रही है और बताया बता रही है कि इन्होंने अनाउंस किया है strategic equity dilution appoint Prem Prakash CEO And Neeraj Gupta AVP operations. अर्थात कहने का मतलब यह है कि ये अपने ग्रोथ को बढ़ाने के लिए तीन बहुत बड़ी डिसीजन लेती हुई नजर आ रही है, जिसमें एक जो डिसीजन ली है वो ये कि जो अपना स्ट्रेटजिक इक्विटी है उसका डाइल्यूशन करते हुए दिखाई दे रही है और कितना ये डाइल्यूशन करी है वो फिलहाल आगे हम देखने वाले हैं। उसके अलावा कुछ अपॉइंटमेंट भी ये करते हुए दिखाई दी है, जिनमें जो प्रेम प्रकाश जी हैं उनको सीईओ बनाया गया है, जो नीरज गुप्ता जी हैं उनको एवीपी ऑपरेशंस बनाया गया है। और ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं सर्वोटेक इंफ्रा प्राइवेट लिमिटेड, वो फिलहाल ये कंपनी सर्वोटेक की सब्सिडरी कंपनी बताई जा रही है। यहाँ पे आगे इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी देते हुए बता रहे हैं कि जो सर्वोटेक इंफ्रा है सक्सेसफुली डाइल्यूटेड छः परसेंट इक्विटी शेयर, जिसका वैल्यूएशन लगभग दो हज़ार करोड़ बताया जा रहा है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि ये जो कंपनी है वो 2000 करोड़ का जो 6% इक्विटी शेयर है वो डाइल्यूट करते हुए दिखाई दे रही है। और ये इसलिए डाइल्यूट करते हुए दिखाई दे रही है ताकि कंपनी का जो ग्रोथ है और एक्सपेंशन जो प्लान है उसको बढ़ाया जा सके, उसको और विस्तारित किया जा सके। इसके अलावा जो अपॉइंटमेंट हुए हैं उसके बारे में तो हम पहले ही बता चुके हैं। और इसके अलावा एक और जो न्यूज़ निकल के सामने आई है वो ये कि जो इनिशियल प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट भी इस साइट के रूप में ये टेन जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है नॉर्थ इंडिया में, वहाँ पे ये फिलहाल अपने आने वाले समय में ईवी चार्जिंग स्टेशन बैठा बैठाते हुए दिखाई देने वाले हैं और अपनी जो ग्रोथ है कंपनी का वो नेशन वाइड विस्तार करते हुए दिखाई देने वाले हैं। और अभी हम जो आपको बता रहे थे कि जो Servotech EV infra private limited है वो फिलहाल सब्सिडरी कंपनी है इंडिया की लीडिंग ईवी चार्जिंग और सोलर प्रोडक्ट में काम करने वाली, मैन्युफैक्चरिंग करने वाली सोलर पावर सिस्टम लिमिटेड की है। साथ ही साथ ये बता रहे हैं कि आने वाले सौ दिनों में आप देखेंगे कि ये जो कंपनी है वो दस स्ट्रेटेजिक लोकेशन नॉर्थ इंडिया में जो है उससे संबंधित ये अपना प्लान और एम्बिशन बढ़ाते हुए नजर आएंगे। और इनको ये जो दो सौ करोड़ मिला है वो इस पे ही खर्च करते हुए दिखाई देने वाले हैं। और इसके अलावा आगे ये बता रहे हैं कि ये एक ईवी चार्जिंग स्टेशन का जो कास्ट आता है वो पंद्रह से बीस लाख रुपए आता हुआ दिखाई देता है। अब हम अगर बात करें इसके जो प्रमोटर ने कितनी हिस्सेदारी बढ़ाई है कंपनी में उसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस कंपनी का चूंकि मार्केट कैप जो बताया जा रहा है वो अठारह सौ करोड़ का बताया जा रहा है और इसमें साफ-साफ बताया जा रहा है कि the promoters of company bought बयालीस लाख पचास हज़ार share and increase their stock. अर्थात कहने का मतलब यह है कि ये जो जनवरी का लेटेस्ट डेटा निकल के सामने आया है उसमें ये बता रहे हैं कि ये जो प्रमोटर हैं उन्होंने लगभग साढ़े बयालीस लाख शेयर खरीदा है और इनकी जो परसेंटेज थी है कि दिसंबर दो हज़ार चौबीस में जहां इनके पास सिक्सटी पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास शेयर होल्डिंग थी, वो फिलहाल बढ़ के इकसठ पॉइंट थ्री सेवन के आसपास होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि प्रमोटर की होल्डिंग किसी भी कंपनी में बढ़ना ये बताता है कि प्रमोटर का जो भरोसा है अपनी कंपनी पे कितना तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और आने वाले समय में आप देखेंगे कि इस ऐसे ही अगर कंपनी विस्तार करती रही तो इसमें और भी वृद्धि होते हुए दिखाई दे सकती है। अभी हम जब पिछले स्लाइड में प्रमोटर की होल्डिंग देख रहे थे तो उसमें आपको बताए थे कि जो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग बनी हुई है उसमें लेटेस्ट डेटा निकल के जो सामने आया है उसमें बताया जा रहा है कि ये होल्डिंग जो 66.6 के आसपास जो बनी हुई थी उसमें बढ़ोतरी देखी जा रही है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं उसका प्रूफ आपको दिखाई दे रहा होगा कि इनके पास जो होल्डिंग बनी हुई है दिसंबर 2023 में वो फ़िलहाल 66.6 के आसपास दिखाई दे रही है और ये बढ़ के फ़िलहाल इकसठ पॉइंट थ्री सेवन के आसपास बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जब आने वाले समय में ये ये डेटा जब अपडेट करते हुए दिखाई देंगे और दिसंबर की जगह जब मार्च 2024 निकल के सामने आएगा तो इसमें आप देखेंगे कि इनका जो अपडेशन है वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा और ये बढ़ के इकसठ पॉइंट थ्री सेवन के आसपास होता हुआ दिखाई देने वाला है। अब हम अगर बात करें एफ I I की होल्डिंग की तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो एफ I I की होल्डिंग सितंबर 2023 में एट पॉइंट एट सिक्स के आसपास थी, वो दिसंबर 2023 में घट के लगभग 5 के आसपास होती हुई दिखाई दे रही है। अर्थात एफ I I ने इसमें अच्छी खासी बिकवाली करते हुए ये बता रहे हैं कि लगभग तीन परसेंट से चार परसेंट की इसमें ये बिकवाली करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जो ये बता रहा है कि इस पे जो कंपनी के पे जो एफ I I का भरोसा है वो डगमगाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम अगर बात करें जो पब्लिक की होल्डिंग है वो कितनी इसमें बढ़ हुआ है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दिसंबर सितंबर का जब डेटा जारी हुआ था तो इसमें जो पब्लिक की होल्डिंग थी वो लगभग साढ़े तीस परसेंट के आसपास थी, जो कि बढ़ के दिसंबर में लगभग चौंतीस से साढ़े चौंतीस परसेंट होती हुई दिखाई दी थी। और ये जो बढ़ी थी वो जो एफ I I ने अपनी हिस्सेदारी करी थी लगभग चार परसेंट के आसपास, चार साढ़े चार परसेंट के आसपास, वो ही इसमें जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि इसमें न केवल एफ I I अपनी हिस्सेदारी घटा रहे हैं बल्कि पब्लिक जो पब्लिक जो है वो बढ़ाते हुए नज़र आ रही है, जो प्रमोटर हैं वो इसमें बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं। और इसके अलावा जो न्यूज़ें निकल के आई हैं इस कंपनी को आगे बढ़ाने में और मदद कर सकती हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।